दोस्तों, भारतिय क्रिकेट टीम के स्टार बल्ले बाज विराट कोहली आगामी एशिया कप 2022 की तैयारियों में जो शोर से जुड़ गए है जी हाँ दोस्तों, एशिया कप में टीम इंडिया को अपना पहला मुकाबला 28 अगस्त को पाकिस्तान के खिलाफ खेलना है जिसके लिए किंग कोहली अपनी तैयारियों में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते है रन मशीन को तीन सपताह से ब्रेक दिया गया था ताकि वो तरोताजा होकर मैदान पर लौट सके उसी के मद्दे नजर विराट अपनी फिटनेस के साथ साथ बैटिंग स्किल में भी निखार लाने पर ध्यान दे रहे है जिसमें उनका मार्क दर्शन RCB के हेड कोच संजेब आंगर कर रहे है कोहली रनिंग के साथ साथ मैदान में औफ स्टंप पैटिंग प्रैक्टिस पर ज़्यादा ध्यान दे रहे जो उनकी फिलहाल की सबसे बड़ी कमजोरी है अब देखना ये है कि इस जोरदार तयारी के बाद कुछ सालों से खामोश रहा विराट का बल्ला फिर से चौको छेकों की बरसात कर पाता है या नहीं तो दोस्तों आपकी राय में क्या रन मशीन एशिया कप में अपने पुराने अफ्तार में नज़र आएंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले